नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स। ब्रॉडकास्ट मंत्रा में आपका स्वागत है। हर रोज एक खोज। इस समय हम प्रयागराज में हैं और हमारे साथ हैं स्वामी जीतेंद्रानंद सरस्वती, जो महामंत्री है Ganga महासभा के। अ, सबसे पहले अ, आपका स्वागत है ब्रॉडकास्ट मंत्रा में।
नारायण,
अ, आपसे मैं जानना चाहूँगा कि इस बार का जो कुंभ रहा है उसमें किन्नर अ, स- स- अखाड़े ने भी अ, शाही स्नान में हिस्सा लिया, उसमें आपकी भूमिका एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। किस तरह से देखते हैं आप किन्नर अ, अखाड़े का अ, मुख्य धारा में आना?
देव दनुज किन्नर नर श्रेणी। सनातन धर्म आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार करता है। आत्मा नर में है, नारी में है, किन्नर में है या किसी अन्य जीव और जंतु में है, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है। धर्म का जो आधारभूत स्तंभ है वो तो ये है, लेकिन सामान्यतया लैंगिक भेदभाव हम इस्लाम और क्रिश्चियनों के तरह से सनातन धर्म के अंदर भी यह भेदभाव होने लगे थे। महाभारत काल में भी यह भेदभाव नहीं था और समाज ने आगे बढ़ के उन्हें स्वीकार किया, वो धारा में लौटे। ये इस कुंभ की एक विशेषता कही जा सकती है, इस कुंभ में एक अचीवमेंट कह सकते हैं। लेकिन इससे भी बड़ा एक अचीवमेंट हुआ कि पहली बार इस कुंभ के अंदर सफाई कर्मियों के साथ, जिनसे समाज बराबर की दूरी बना के रखता था, वो Ganga महासभा के ही बैनर तले पूज्य शंकराचार्य और अन्यान्य संतों के सानिध्य में उन्होंने Ganga स्नान किया। इसको बाकी मीडिया ने भी बहुत अच्छे से लिया और ये क्रांति हुई तीर्थराज प्रयाग की धरती पे, चाहे किन्नरों का स्नान हो अथवा सफाई कर्मियों का, जिस शूद्र समाज को बाकी के समाज के लोग काट रहे थे यह कह के कि हिंदू समाज आपको प्रतिष्ठा नहीं देता है। किन्नर भी इस्लामानुगत ऐसे ही हुए थे, इस्लाम के अनुगामी होकर के हाजी पाजी घूम रहे थे। पहली बार वो लौटे तो समाज ने उनको स्वीकार किया है, लेकिन अभी उन्हें भी बहुत लंबी लड़ाई लड़नी है। अपेक्षाकृत मुझे लगता है दलित और शूद्र समाज की अपेक्षा उनको ज्यादा लंबी लड़ाई अभी लड़नी है।
क्या-क्या महत्वपूर्ण मुद्दे हैं? एक बदलाव की तरफ जा रहा है, जैसे कि किन्नर आ गए, सफाई कर्मचारियों ने Ganga स्नान कर लिया, छुआछात को लेकर भी आ, बात हो रही है। ऐसे कौन-कौन से मुद्दे हैं जिस पर धर्म एक दिशा दिखा सकता है?
धर्म तो पुरुषार्थ चतुष्टय के सभी विषयों पे दिशा दे सकता है।
और हमारे जो कुंभ के मेले थे, हम किसी आसमानी किताब के सहारे बैठने वाले लोग नहीं हैं। हर तीन वर्ष पे कहीं कुंभ लगेगा और उसमें चर्चा करेंगे। सनातन धर्म के अंदर आई हुई कुरीतियों को दूर करने का सभी संत प्रयास करेंगे। बड़े खुले मन से चर्चा होती थी, पहले भी होती थी, बीच के दिनों में बंद हुई। इस बार एक कोशिश हुई अखिल भारतीय संत समिति के द्वारा कि हम इस दिशा में बढ़ें और बढ़े भी। उसी का परिणाम है, चाहे किन्नर दिखते हों या ये दलित शब्द राजनीतिक है या जो सफाई कर्मी थे, शूद्र समाज था, सेवाभावी लोग थे, ये सभी सनातन धर्म के हिस्से थे, हैं और आगे भी रहेंगे। अब उन्हें लगने लगा है कि नहीं, हमारा सम्मान वापस लौट रहा है। अंग्रेजी काल में गए हुए सम्मान को सत्तर वर्षों के शासनकाल और संविधान की उस धारा ने टुकड़े में ही बांटा था। पुनः धर्म की मूल धारा ने उन्हें अपनी गोद में समाहित कर लिया है और धीरे धीरे आपको अच्छे परिणाम दिखेंगे।
एक सवाल ये जानना मैं आपसे चाहता हूँ कि पहले राजनेता धर्म गुरुओं की शरण में जाते थे, आज धार्मिक गुरु नेताओं की शरण में क्यों बैठ रहे हैं?
वस्तुतः हम जिन्हें धर्मगुरु समझते हैं वो शरीर पर भगवा चोला डाल करके कहीं न कहीं कुछ पाने की आकांक्षा है। अब परमार्थ, जो साधुन धरा शरीर परमार्थ के कारणों, ये भाव समाप्त हो चुका है बड़ी मात्रा में। तो एक ग्लैमर दिखता है राजनीति में, गनर, गार्ड, राजनीतिक सुविधाएं, ये सब जो चीजें दिखती हैं ये व्यक्ति को बरबस आकर्षित करती हैं उस धारा की तरफ। और हम इतिहास को भी खंगालें तो पहले भी राजाज्ञा से धर्माज्ञा बाहर नहीं होती थी। राजा जब धर्मगुरु को आमंत्रित करता था तो प्रतिष्ठा देता था, और किसी प्रश्न पर राजा विचलित विगलित होता था तो वो अपने धर्मगुरु से पूछता था। तो धर्म की भी मर्यादा बनी हुई थी, आचार्य की भी मर्यादा बनी हुई थी। अब क्या है कि धर्म की चादर तो हमने ओढ़ ली है, लेकिन हम धर्मगुरु और धर्म की हमारी समझ कितनी है ये ज्यादा मायने रखती है। लिहाजा ऐसे लोग जब राम रहीम, रामपाल, आसाराम टाइप के लोग होते हैं और पकड़े जाते हैं तो हमें लगता है कि धर्म पर आँच आ रही है। मैं ऐसा नहीं मानता। मैं मानता हूं कि धर्म के क्षेत्र में ऐसे जो लोग गड़बड़ आए हुए होते हैं, जब ये राजाज्ञा और राजदंड से प्रताड़ित होकर के जेल की हवा खाते हैं तो धर्म हमारा शुद्ध हो जाता है। और ये अपने को ऐसे लोग ही बचाने के लिए सत्ता के दाएं बाएं इर्द गिर्द मंडराते हुए देखे जाते हैं।
Ram Mandir को लेकर भी एक राजनीतिक मुद्दा बन गया है इस देश में। पूरा देश कहता है आस्था का विषय है, लेकिन उसके बावजूद भी तारीख पे तारीख, ये क्या हल देखते हैं आप स्वामी जी?
भगवान रामलला जहाँ विराजमान है, मैं सीधे शब्दों में पूछूं तो वहां से रामलला की मूर्ति कौन हटा सकता है? सुप्रीम कोर्ट, संसद या इस देश के मुसलमान? लेकिन इस सच्चाई को स्वीकार करना जिन्हें है वो स्वीकार क्यों नहीं करते? न संसद स्वीकार करना चाहती, न सुप्रीम कोर्ट स्वीकार करना चाहती, न देश का मुसलमान स्वीकार करना चाहता। हाँ, अंदर खाने वो जरूर कहते हैं कि हम Ram Mandir दे देंगे तो आप कृष्ण जन्मस्थान और विश्वनाथ मंदिर भी मांगेंगे, तो अंदर खाने। तो हमने कहा देखिए, इन तीन के अलावा बाकी पर तो हम समझौते करने की स्थिति में हैं कि चलो जो हुआ सो हुआ, आगे हमें, हम आपको ये नहीं करें कि हिंदुस्तान छोड़ दो, लेकिन इज्जत से जीने की भी शर्तें तो तय हैं कि इस देश का विभाजन एक कटु सत्य है, धर्म के आधार पर हुआ। जो हिंदू थे उन्हें हिंदुस्तान मिला, जो मुसलमान थे उन्हें पाकिस्तान और बांग्लादेश, पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान के रूप में प्राप्त हुए, जो कालांतर में बांग्लादेश बन गया। तो हिंदुओं का देश हिंदुस्तान है, ये इस देश में रहने वाले मुसलमानों ने भी स्वीकार किया था। तो इस कड़वी सच्चाई को स्वीकार करने के बाद भी अगर आप यह सोचते हैं कि आप शासक थे और हम शासित थे, तो ये भाव तो उन्हें नष्ट करना होगा ना, क्योंकि अब तो हम ही शासक हैं और हम ही शासन करते हैं और हम अपने ऊपर शासन करते हैं, क्योंकि लोकतंत्र का लोक के लिए तंत्र है। तो ये समझना होगा। इसी कारण कुछ राजनीति के पैबस्त लगा करके सोच विचार बनते रहते हैं, बिगड़ते रहते हैं, और लोकतंत्र में वोट के कारण चीजें होनी है। तो स्वाभाविक है कि देर से सही जब हिंदू ने इन मुद्दों पे वोट करना शुरू किया तो बाकी लोगों के लिए परेशानी तो होनी स्वाभाविक है।
तो आखिरी सवाल है, तो क्या इस बार Ram Mandir पर ही वोट होने वाला है?
नहीं, मुझे लगता है कि कश्मीर के मसले पे वोटिंग होगी और सरकार को चाहिए कश्मीर के विषय को सदा सदा के लिए हल करे। अभी पुलवामा के बाद हम जिन परिस्थितियों में हैं उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता है, तत्काल बलूचिस्तान का दूतावास भारत में खोला जाए और Sindh, Baluch और पख्तूनिस्तान और उसका पंजाब, ये चार टुकड़ों में विभाजन ही इस समस्या का समाधान है। क्योंकि भारत में मंदिर आज बने या दो साल बाद बने, Ram Mandir, Ram Mandir सुरक्षित कब रहेगा? बाबर जैसे आक्रांताओं से सुरक्षित रखने के लिए हिंदुओं को एकजुट रहना होगा और इस्लाम की उस ताकत को जो परमाणु संपन्न ताकत है उसको नष्ट किए बगैर हम मंदिरों को, जो मंदिर बचे हुए हैं उनको भी सुरक्षित रखने की कल्पना कैसे कर सकते हैं? इसलिए एक बार कश्मीर के बहाने जो कुछ हो रहा है, पाकिस्तान के टुकड़े और पाकिस्तान की जो सरजमी है वो हमारे बच्चों को खेलने के लिए तो चाहिए ही चाहिए। इस नाते वो जमीन हमें अब चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो यानी कि एक बदलाव की बयार यहाँ भी बह रही है और जिस तरह से पुलवामा में जो हुआ है उससे राजनीति और संतों का भी एक तरह से ये मानना है कि कश्मीर का हल पहले और उसके बाद Ram Mandir. तो आप बने रहें ब्रॉडकास्ट मंत्रा के साथ।